हलो फ्रेंज, स्वागत है आपका माईलो फैमिली चानल में PCOS या पॉलिसिस्टिक ओविरियन सिंड्रोम एक कॉंपलेक्स हॉमोनल डिसॉर्डर है जिसमें ओवरीज में छोटी-छोटी फ्लूरिट से भरी हुई सिस्ट हो जाती है PCOS सबसे बड़ा नुकसान ये है कि ये अपने साथ इमेल रिप्रोड़क्टिव सिस्टम से जुड़े अन्य कॉंपलिकेशन को भी ले आता है आज के इस वीडियो में हम इसी विश्वेपर डिटेल में बात करेंगे वैसे अगर आप फैमिली प्लानिंग के बारे में सोच रहे हैं प्रेगनेंसी के खुबसूरत सफर में है या फिर एक नन्नी सी जान को जन्म दे चुके हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दिये गए लिंक से माईलो आपको डाउनलोड कर सकते हैं माईलो आप पर आफ फ्री में कई सारे इंपोर्टन टूल्स को अक्सेस कर सकते हैं और एक्सपर्ट से बादशीर भी कर सकते हैं इसके अलावा माईलो आप पर बहुत कुछ है PCOS में मेल हॉर्मोन एंडोजन का ओवर प्रोड़क्शन होता है और दुनिया की करीब साथ प्रजिशत मेलाएं समस्या से जूज रही है दवाईयों के अलावा PCOS का ट्रीटमेंट, लाइफस्टाइल करेक्शन और डाइटरी चेंजिस के साथ भी जुड़ा हुआ है जिसमें जड़ी बूचियों पर अधारित कुछ होम रेमिडीज भी शामिल है आज हम ऐसी ही कुछ होम रेमिडीज के बारे में जानेंगे जिनने आप चाय या काड़े के रूप में ले सकते हैं वीडियो में आगे हम आपको बताएंगे कि हर्प्स को प्रयोग करने का आसान तरीका क्या है लेकिर उससे पहले हम आपको बताना चाहते हैं कि आप उन 10 लखी विनर्स में से एक हो सकते हैं जो हर फ्राइडे 500 रुपय का बाउचर जीते हैं आपको बस इस वीडियो को अंथ तक देखना है और उस शब्द को कॉमन सेक्शन में चेम करना है जो वीडियो में आपको मिलता है बाउच और इठीम करने के लिए दिस्क्रीप्शन में दिये क这个 link पर लिक करें और माई लो आप टाउन्लोट करें मुलेथी यानि लिकुराइस, effective in hormone regulation, acts against androgens, helps to convert androgen into estrogen, anti-inflammatory properties मुलेथे जिसे लिकुराइस भी कहते हैं, PCOS का एक आयर्वधिक इलाज है जो हर्मोन्स को regulate करने में बेहर्द effective है इसके सेवन सेश शरीर में कुछ ऐसे enzymes बनते हैं जो endrogens को estrogens में बदलने की क्षमता रखते हैं जिससे हर्सुतिजम यानि की excessive hair growth और acne जैसे symptoms control होते हैं शतावरी, hormone regulation, anti-inflammatory effects, antioxidant activity, stress management शतावरी में adaptogenic properties होती हैं जिससे endrogen imbalance को कम किया जा सकता है साथ ही इससे जुड़े लक्षन जैसे की hair fall और acne को control करने में भी इससे मदद मिलती है माना जाता है कि oxidative stress PCOS का एक main कारण है और शतावरी की anti-oxygen properties से इससे effectively control किया जा सकता है मंजिष्ठा, hormone regulation, gives liver support, improves fertility, improves skin health मंजिष्ठा में भी estrogenic properties होती हैं जो hormone levels को regulate करके estrogen balance कर लेती है इसके अलावा मंजिष्ठा liver को स्वस्त रखने के लिए बहुत जादा लाबकारी है जिससे metabolism strong होता है और body detoxification में मदद मिलती है इससे hormonal balance बढ़ता है और fertility improve होती है painful और irregular periods के लावा cyst formation को control करने में भी इससे मदद मिलती है इसके anti-inflammatory good and low-grade inflammation को control करते हैं जिससे acne और pigmentation जैसे skin issues भी कम होने लगते हैं शंक pushpee high adaptogenic properties, helps in hormonal imbalance, effective in stress management, helps in blood purification शंक pushpee में भी adaptogenic properties पाई जाती हैं जिनसे hormonal imbalance ठीक होता है इससे बढ़े हुए androgen levels control में आने लगते हैं जिससे irregular periods में कमी आती है इसकी calming and stress relieving properties, stress को कम करते में मदद करती हैं और mentally relaxed रखती है शेमोमील stress reduction, sleep support, anti-inflammatory effects PCOS के मुख्य कार्डों में से एक है stress और शेमोमील की calming properties, stress reduction में बहुद मदद कार है इसके अलावा इसके प्रयोक से गहरी नीद आने में मदद मिलती है जिससे hormone regulation बढ़ता है और overall health पर अच्छा असर पढ़ता है शेमोमील में flavonoids and eteropenoids जैसे anti-inflammatory properties भी होती हैं से excessive acne, hyperpigmentation और pimples जैसी problems को control करने में मदद मिलती है यह सभी herbs, powder, capsules और liquid form में market में available हैं जिन्हें आप किसी भी Ayurvedic doctor के सलहा से दवा के तौर पर ले सकते हैं इसके प्रयोग का एक और घरेल और आसान तरीका है इन जड़ी बूटियों से बनी हुई चाय का प्रयोग शेमोमील, शतावदी, शंख पुष्पी और मंजिष्ठा से बनी चाय के सेवन से आपको अदवुद लाब मिल सकता है इससे ना केवल मूट स्विंग बलके वेट लॉस और पीसी ओएस के कई अन्य सिम्टम्स को कंट्रोल करने में माचिकल रिजाल्ट्स मिलते हैं आप इसके लिए माईलो की पीसी ओएस और पीसी ओडी टी भी ट्राइ कर सकते हैं तो 100% नाच्रूल है और इन सभी जड़ी बूचियों के गुड़ों से युक्त है मेंस्टर साइकल, वेट मानेजमेंट, मूट स्विंग्स और आखने के समझ से हमें बेहुद एफेक्टिव ये चाहे टी बैक्स के सा आती है जिससे इसे बनाने में बेहत असाली होती है फिलहार इस विडिो में इतना ही, उमीद है आपको इस विडियो जरूर पशंद आया होगा अगर आपको भी ये वीडियो यूस्पॉल लगा है तो इस वीडियो को लाईक करना ना भूलें कॉमेंट करके अपने बिचार हमें बताएं और अपने फ्रेंड और फामली के साथ इस इंपोर्टन इंफोर्मेशन को जरूर शेयर करें साथ ही सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको समय-समय पर नोटिफिकेशन्स मलती रहें करें बताएं आपको सरश करें आपको समय-समय जरूरी करें अपको समय-समयज चारी